किन्नौर के ग्लेशियर में शहीद हुए जिला बिलासपुर के सूरमा जांबाज कमांडो हवलदार राकेश कुमार पुत्र चरंजी लाल गांव घुमारपुर तहसील झंडूता का उनके पैतृक गृह में राजकीय सम्मान के साथ श्रद्धांजलि दी गई। हालांकि पहाड़ी क्षेत्र होने के बावजूद और तेज ठंड में भी हजारों की संख्या में लोग अपने जांबाज कमांडो हवलदार राकेश कुमार की अंतिम यात्रा में शामिल हुए। इस मौके पर पूरा क्षेत्र भारत माता की जय और शहीद राकेश कुमार अमर रहे के नारों से गूंज उठा। आपको बता दें कि शहीद राकेश कुमार अपने घर का इकलौता चिराग था। वहां पर सेना की टुकड़ी के अलावा प्रशासनिक अधिकारियों ने उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किए। वहीं पर सेना के कैप्टन अविनाश कुमार की टुकड़ी ने हवाई फायर करके उनको सलामी दी। शहीद के बड़े बेटे मनीष ने उन्हें मुखाग्नि दी। हालांकि जैसे ही शहीद का पार्थिव देह तिरंगे में लिपटकर उसके पैतृक गांव पहुंचा, माहौल पूरी तरह से गमगीन हो गया और पूरा क्षेत्र मानो के शोक की लहर में डूब गया हो। शहीद के अपाहिज पिता चिरंजी लाल और माता कौशल्या देवी और धर्म पत्नी ममता का रो रो कर बुरा हाल था, लेकिन हर किसी का सीना गर्व से चौड़ा था कि उनके क्षेत्र के एक युवा ने अपने देश के लिए शहादत का जाम पिया है। हालांकि शहीद राकेश कुमार जहां पर फौजी परिवार से संबंधित हैं, वहीं उनके परिवार में उनके दोनों ही चाचों ने फौज में अपनी सेवाएं दी हैं। जहां पर उनके चाचा विधि सिंह सूबेदार मेजर रहे हैं, वहीं दूसरे चाचा बलदेव सिंह सूबेदार रहे हैं। शहीद के पिता चिरंजी लाल आईपीएच विभाग से सेवानिवृत्त हुए हैं और दो वर्ष पहले इन्हें भी पैरालाइज का अटैक हुआ है। अभी भी पैरालिसिस ग्रस्त चिरंजी लाल चिकित्सीय इलाज करवा रहे हैं। हादसे का शिकार हुए राकेश कुमार ने plus two senior secondary school Tilai से ही की थी। राकेश कुमार के सहपाठी चमन ने बताया कि राकेश कुमार काफी मिलनसार और बहादुर स्कूल टाइम से ही रहे हैं।